प्रसाद का halwa सवा के माप में किया जाता है, पर समझ में नहीं आता है कि कितनी मात्रा कितने लोगों के लिए लें। ये वीडियो अगर आपने पूरा देखा है तो 10 लोग हों या 100 लोग हों, 5 लोग हों या 50 लोग हों, आपकी मात्रा की जो कंफ्यूजन है वो सब दूर हो जाएगी। नारायण की प्रसाद का halwa kaise banate hain, चलिए मैं बताती हूँ। मैंने इसी कटोरी के हिसाब से सब चीज़ें सवा सवा ली हैं, चाहे किलो में लेना हो या ग्राम में लेना हो, सब चीज़ें सवा की मात्रा में ली जाती हैं। अब इसी कटोरी के हिसाब से मैंने सवा कटोरी रवा लिया है, सवा कटोरी शक्कर ली है, सवा कटोरी घी लिया है और सात मैंने बादाम लिए हैं, सात काजू लिए हैं और ग्यारह पत्ती मैंने तुलसी की ली है। एक केला लिया है और एक छोटी चम्मच इलायची पाउडर लिया है। रवा मैंने मोटा यूज़ किया है, आप चाहें तो पतला भी ले सकते हैं, लेकिन पतले रवे से halwa चिपकता है, मोटे रवे से नहीं चिपकता है। अब मैंने सवा कटोरी पानी लिया है और सवा कटोरी गाय का दूध लिया है। अगर आपके पास गाय का दूध नहीं है तो भैंस का भी ले सकते हैं। अब जो केला रखा है उसको भी छोटा-छोटा काट लेंगे और काजू और बादाम को भी काट लेंगे। अब मैंने कढ़ाई गरम करने के लिए रख दी है। अब उसमें दो चम्मच घी डालेंगे। अब घी गरम हो जाएगा तब हम बादाम डालेंगे और काजू डालेंगे जो हमने काट के रखे थे। अब उनको हल्का सा भून लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। काजू बादाम हमारे भून गए हैं, अब इसको हम बाहर निकाल लेंगे। अब जो हमारा बचा था घी वो भी हम कढ़ाई में डालेंगे और फिर रवा डाल देंगे। अब हम रवे को दो तीन मिनट तक भून लेंगे। अभी हमको पूरी तरीके नहीं भूनना है, थोड़ा भूनना है। अब रवा हमारा देखिए इस तरीके से फूल गया है। अब रवा पूरा भुना नहीं है। अब हम केले को इसी में डाल देंगे और इसी रवे के साथ भून लेंगे। ऐसे केला काला भी नहीं पड़ता है और खाने में भी टेस्टी लगता है। अब इधर रवा हमारा भुन रहा है, तब तक हम उस साइड गैस में दूध चढ़ा देंगे। अब देखिए कम से कम रवे को चार से पाँच मिनट तक भूनना है। रवा भी भुन गया है और उधर दूध भी गर्म हो गया है। अब गैस की आंच को बिल्कुल स्लो कर देंगे। दूध और पानी के मिश्रण को थोड़ा-थोड़ा करके डालना है और अच्छे से मिक्स कर देना है। एक हाथ से दूध डालेंगे और दूसरे हाथ से चलाते रहेंगे। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पतला रवा लेंगे तो गुठलियाँ बन जाती हैं। अब देखिए दो मिनट में दूध ने रवे को सोख लिया है। आंच को बिल्कुल धीरे रखेंगे। अब ढक्कन लगाएंगे और तीन से चार मिनट तक भाप में पकने देंगे। अब लेकिन बीच में एक बार चेक करना पड़ेगा, नहीं तो अगर पतले तले की कढ़ाई है तो रवा जल सकता है, इसलिए मैंने एक बार चेक कर लिया है। हम फिर से इसमें ढक्कन लगाएंगे और फिर से इसे पकने देंगे।
अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने अभी तक शक्कर क्यों नहीं डाली है, क्योंकि दूध और शक्कर साथ में डालेंगे तो हलवा चिपचिपा हो जाता है और स्वाद भी अच्छा नहीं आता। अब इसमें हम शक्कर डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसको कम से कम दो से तीन मिनट तक फिर से भाप देना है। अब इसमें हम ढक्कन लगा देंगे और तीन मिनट के बाद चेक करेंगे। अब देखिए हमारा हलवा बिल्कुल तैयार है और घी साइड से पूरी तरीके से छूट गया है। इसका मतलब है कि बहुत बढ़िया हलवा बना है। अब देखिए गैस की आंच को अभी धीरे ही रखना है। अब जो ड्राई फ्रूट रखे थे वो डाल देंगे और एक छोटी चम्मच इलायची पाउडर डाल देंगे। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और जो हमने ग्यारह पत्ती तुलसी की रखी थी वो पांच पत्ती इसमें साथ में डाल देंगे और बाकी की जो पत्तियां हैं वो भोग लगाते समय डालेंगे। जो सौ ग्राम की कटोरी का नाप है उससे अगर हम प्लेट में हलवा देंगे तो पाँच से सात लोगों के लिए हो जाएगा। वही अगर हाथ में खाली प्रसाद देंगे तो कम से कम पच्चीस से छब्बीस लोगों को हो जाएगा। यही हम sava kilo के हिसाब से प्रसाद बनाते हैं तो पचास से साठ लोगों को प्लेट में और ढाई सौ लोगों तक को हाथ में प्रसाद दे सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।